आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ spring onions ke pakode, यानी hare pyaz ke pakode. जैसे कि हरा प्याज खाना अधिकतर लोगों को पसंद नहीं होता है, लेकिन आप इस तरीके से अगर इसके पकौड़े बनाएंगे तो बहुत ही crispy पकौड़े बनाएंगे। और ये बिना मैंने यहाँ पे बेसन का बनाया है, इसमें ना ही मैंने कोई चावल का आटा यूज़ किया है। एकदम हल्के और बहुत ही कुरकुरे ये बनके तैयार होने वाले हैं। ये अंदर से भी बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हुआ है, ऐसा नहीं है कि ये कच्चा है, आप देख सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। ये आप देखिए कितना बढ़िया ये बनके तैयार हुआ है, एकदम जैसे रेलवे स्टेशन पे मिलता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है डेढ़ कप मूंग दाल लिया है, जिसे मैंने दो तीन घंटे पहले भिगो के रखा था। और अब इसे हमें यहाँ पे पीसना है। तो मिक्सी का जार मैंने यहाँ पे ले लिया है और ये सारी दाल मैं इसमें डाल दूँगी। इसमें हमें पानी नहीं डालना है, दाल को डालना है। दाल जब इसमें मैं डाल दूँगी, इसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी लहसुन और अदरक। तो यहाँ मैंने आधा इंच अदरक लिया है और चार पांच लहसुन की कलियाँ ली हैं। इसी के साथ दो हरी मिर्च मैं यहाँ पे डाल दूँगी और यहाँ पे इसको अब हम दरदरा पीस के तैयार करेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे दरदरा पीस के तैयार किया है, आप देख सकते हैं इसमें कुछ दाने भी हैं और ये दरदरा पिसा हुआ है। अब इसे हमें यहाँ पे अच्छे से फेंटना है। फेंटते फेंटते इसका कलर चेंज हो जाएगा, मैं अभी आपको दिखाती हूँ। मैक्सिमम इसको हमें पाँच से सात मिनट इसको अच्छे से फेंटना है। आप चाहें तो इसको हाथ से भी फेंट सकते हैं। तो अब आप देखिए इसका कलर एकदम चेंज हो चुका है, फेंटते फेंटते एकदम ही सफ़ेद हो जाएगा। और इसके बाद अब मैं डालूंगी नमक। तो नमक यहाँ पे स्वाद के अनुसार डालेंगे। आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसी के साथ दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, हरा धनिया डाल देंगे। तो यहाँ पे अब ये सारी चीज़ें भी अच्छे से मिक्स करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें डाल रही हूँ और फिर अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, ताकि जो हमारा ये बैटर है बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो और अच्छे तरीके से पकौड़े इसके बनके तैयार हो। अब इसमें डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच जीरा और आधा ही चम्मच यहाँ पे मैं अजवाइन डाल दूँगी। अब इसको हम फिर दोबारा से फेंट लेंगे अच्छे तरीके से। आप देख सकते हैं कितना ये फ्लफ़ी हो रहा है फेंटते फेंटते एकदम। तो इसको अच्छे तरीके से आप जितना अच्छा फेंटेंगे आपके पकौड़े बहुत ही फुले फुले और एकदम crispy बन के तैयार होंगे। आपको इसमें बिल्कुल भी कोई सूजी का आटा या चावल का आटा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तैयार है बैटर यहाँ पे। अब यहाँ पे मैंने आधा किलो यहाँ पे मैंने हरा प्याज लिया है, जिसको मैंने साफ़ करके अच्छे से धो लिया। अब इसको काट लेते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे थोड़े थोड़े बैचेस में लेके इसको काट रही हूँ। तो इस तरीके से पहले इसको अरेंज कर लेंगे और उसके बाद फिर इसको हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इसको अब काटना शुरू करते हैं। hare pyaz ke pakode बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होते हैं। छुट्टी के दिन इसे बना लीजिए और इसके साथ ग्रीन चटनी या सॉस तो बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में चाय के साथ। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे फटाफट से कट कर ले रही हूँ। तो सारे को इसी तरह से कट कर लेना है। यहाँ पे अभी मैं दिखाती हूँ, मैंने एकदम इसको बारीक बारीक कट किया है।
तो यहाँ देखिए सारा जो है कट के तैयार है। और अब इसको देखिए मैंने यहाँ पे सारा कट कर लिया है। और यहाँ मैंने इसको देखिए एक बड़े परात में मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया है, क्योंकि अब इसे हमें अच्छे से ये प्याज डाल के अच्छे से इसको फेंटना है। तो ये देखिए सारा हरा प्याज मैंने इसमें डाल दिया। अब इसको हाथों से हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे। देखिए इस तरीके से इसको अच्छे तरीके से मसल मसल के हमें अच्छे से इसको फेंटना है, ताकि जो प्याज है वो इसमें अच्छे तरीके से मिल जाए। अभी देखिए फेंटते फेंटते इसका कलर एकदम अच्छे से चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे तरीके से जो प्याज में बीच में जो प्याज हमने काटे हैं गोल गोल, उसको भी इस तरीके से यहाँ पे फोड़ देंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और कलर भी चेंज हो गया है। अब यहाँ पे तेल मैंने गरम कर लिया है, ज़्यादा तेल गरम नहीं करना है, मीडियम हॉट ही करना है और डालने के बाद इसको तुरंत हमें चलाना नहीं है। तो थोड़ी देर बाद अब इसको चलाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए आपको यहाँ पे इसको मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में ही फ्राई करना है crispy होने तक। तो ये देखिए एक अच्छा सा कलर आ जाए, crispy हो जाए, तब तक इसे फ्राई कर लें। और थोड़ी देर में ही ये फ्राई हो जाते हैं, मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगता है इसको फ्राई होने में। तो ये देखिए एकदम कुरकुरे और बहुत ही बढ़िया hare pyaz ke pakode यहाँ पे बनके तैयार हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे मैं सारे बना के तैयार करूँगी और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं, इसमें आपको दाल के भी यहाँ पे दिख रहे होंगे, यहाँ पे साबुत दाल भी दिख रही होगी पकौड़ों में। तो एकदम दरदरा पेस्ट आपको यहाँ पे तैयार करना है, ध्यान रखना है, एकदम बारीक नहीं पीसना है, नहीं तो पकौड़े अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया कुरकुरे पकौड़े यहाँ पे बनके तैयार हुए हैं। जो नॉर्मल हम लाल वाले प्याज के पकौड़े बनाते हैं उससे भी ज़्यादा ये टेस्टी बन के तैयार होते हैं। तो यहाँ पे देखिए सारे पकौड़े जो हैं मैंने बना दिया और कुछ मैंने बैटर जो है रख दिया है, उसको मैं थोड़ी देर बाद बनाऊंगी, क्योंकि पकौड़े जो है वो गर्मा गर्म ही खाने में अच्छे लगते हैं। अगर वीडियो आपने लास्ट तक देखी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताएं कि किसको हरा प्याज पसंद है और कौन इस तरीके से पकौड़े बनाना पसंद करता है। तो तब तक मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए मिलते हैं, बाय।